हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. आज हम करेंगे स्टैंडर्ड नाइन्थ Mathematics का chapter number 9 surface area and volume. इस पे मैंने तीन वीडियोस ऑलरेडी बना दिए हैं, Practice Set 9.1 के दो वीडियोस और Practice Set 9.2 का एक वीडियो, जिसमें हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3 एंड 4 सॉल्व किया था। आज हम Practice Set 9.2 के बाकी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। शुरू करने के पहले हम लोग एक बार फॉर्मूले रिवाइज कर लेते हैं। तो हम लोगों ने कोन में ये सारे फॉर्मूले स्टडी किए थे। कोन फिगर में देखो नीचे एक बेस होता है जो सर्कल शेप का होता है, इसलिए एरिया ऑफ बेस आ जाता है पाई आर स्क्वायर। इसमें जो सीधा हाइट होता है ये वाला परपेंडिकुलर वाला, इसको बोलते हैं perpendicular height एच, और ये टेढ़ा वाला हाइट जो है इसको बोलते हैं slant height L. Curved surface area of cone क्या होता है? ये जो कर्व्ड वाला पार्ट होता है ना, आइसक्रीम का कोन जब आप पकड़ते हो, जहां पे आप कोन को पकड़ते हो कर्व्ड होता है ना, वो उसका एरिया होता है pi R L. Total surface area of cone मतलब ये एरिया है टेढ़ा वाला और सर्कल वाला दोनों को मिला के इनको ऐड करके आता है pi R into L plus R. Volume of cone मतलब इसके अंदर मैं जब पानी भरूं या आइसक्रीम भरूं कितना आएगा, क्या कैपेसिटी है उसका, one upon three into pi R square H. और एल, एच और आर के बीच में रिश्ता है L square equal to H square plus R square. ये पांच फॉर्मूले हम बार बार यूज करेंगे। फिफ्थ क्वेश्चन है, volume of a cone is 6280 cubic centimetre. Volume आपको दिया गया है and base radius, base radius मतलब कौन सा letter, small R, of the cone is 30 centimetre. Find its perpendicular height. Perpendicular height मतलब क्या, एच। ठीक है, आपको Volume of cone दिया है, रेडियस दिया है एंड perpendicular height एच पूछा है। अब इसमें भी देखो थोड़ा उल्टा घुमा के दिया है। प्लान कैसे बनाएंगे, इसका स्ट्रेटेजी कैसे होगा, सॉल्व कैसे करेंगे। देखो ये वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है one upon three into pi R square H. Volume का वैल्यू क्या दिया है 6280, तो जब is equal to 6280 करेंगे तो आर आपको पता है क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है, पाई आपको पता है, क्या बचा सिर्फ एच, तो एच का वैल्यू मिल जाएगा, तो यहाँ पे एच का वैल्यू मिल जाएगा। ठीक है, उसने पूछा क्या है, फाइंड इट्स perpendicular height, तो निकल गया, एक स्टेप में आपका काम हो जाएगा। ठीक है, चलो सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन में रेडियस आर दिया हुआ है 30 सेंटीमीटर्स, perpendicular height एच हमको फाइंड करना है एंड Volume of cone दिया हुआ है 6280 cubic centimetre. अब हम लोग को पता है Volume of cone क्या होता है, one upon three into pi R square H, but volume of cone का वैल्यू क्या है, देखो यहाँ पे 6280, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, देयरफॉर इसके जगह पे लिख दिया 6280 equal to one upon three into pi क्या लेना है, देखो पाई लेना है 3.14 इंटू ये आर स्क्वायर मतलब आर इंटू आर, आर कितना है 30, तो यहाँ पे आ जाएगा 30 इंटू 30 और ये एच का वैल्यू मुझे नहीं पता तो मैं यहाँ पे सिर्फ लिख दूंगा एच।
ठीक है, अब ये एच को यहाँ पे अकेला छोड़ो, ये बाकी पूरा जो कचरा है इसको वहाँ पे भेजो। तो यहाँ पे देखो थ्री नीचे तो वहाँ पे ऊपर जाएगा, बाकी सब ये पूरा माल ऊपर है वो नीचे आएगा। तो क्या मिलेगा मुझे, ये आ जाएगा, ये थ्री को ऊपर भेज दिया देखो यहाँ पे, और ये जो बाकी पूरा है वो नीचे आ गया। वन लिखने की जरूरत नहीं, because one को किससे भी मल्टीप्लाई करेंगे तो जो नंबर है वही आंसर आता है। ठीक है, अब इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पे थर्टी मतलब थ्री इंटू टेन और ये थर्टी मतलब थ्री इंटू टेन, तो ये जीरो और ये जीरो इसको दे देंगे तो ये क्या बन जाएगा, डेसिमल हट जाएगा ना, ये बन जाएगा थ्री हंड्रेड एंड फोर्टीन। तो मुझे नेक्स्ट स्टेप में क्या मिलेगा, ऐसे आ जाएगा, ये वाला जीरो एंड ये वाला जीरो इसको दे दिया, तो डेसिमल पॉइंट के बाद दो डिजिट था ना, वो दोनों डिजिट चला जाएगा, तो आपको थ्री वन फोर मिल जाएगा। अब इसको कट करो, देखो ये थ्री के साथ ये थ्री कट और ये थ्री हंड्रेड एंड फोर्टीन वन ज़ार और ये three hundred and fourteen two ज़ार सिक्स ट्वेंटी एट होता है, जीरो ज़ार जीरो। ठीक है, तो आपको आंसर आया twenty upon three. Twenty upon three क्या होता है, ट्वेंटी को थ्री से डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा six point six seven centimetre is equal to H. तो हाइट का वैल्यू आ गया सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन सेंटीमीटर। बच्चों पीछे जो टेक्स्ट बुक में आंसर दिया है ना फिफ्टीन सेंटीमीटर, वो नहीं आ रहा बिकॉज यहाँ पे क्वेश्चन में मिस्टेक है। ठीक है, अगर आप यही वाला क्वेश्चन लेते हैं जो यहाँ पे दिया हुआ है तो आंसर सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन आएगा, लेकिन क्वेश्चन को मॉडिफाई करते हैं और ये थर्टी को कैंसिल करके ट्वेंटी लेते हैं तो जो टेक्स्ट बुक में पीछे आंसर दिया है ना वो मैच होगा। तो ये मैंने आपको सॉल्व करके दिया है यहाँ पे, देखो एक बार अच्छे से, ये ट्वेंटी मैंने थर्टी लिया है। ठीक है, ये है पूरा सोल्यूशन। इसमें फाइनल आंसर आप लिख देंगे the perpendicular height is six point six seven centimetre. अब मैं ये ट्वेंटी लेके सॉल्व करके आपको बताता हूँ क्योंकि टेक्स्ट बुक में आंसर उसके हिसाब से दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखो मैंने ये थर्टी को ट्वेंटी लिख दिया रेडियस को, तो आर स्क्वायर की जगह पे आएगा ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी। ठीक है, जब इसको मैं नीचे लेके आऊँगा इस तरफ तो ये थ्री ऊपर जाएगा और ये three point one four into twenty into twenty नीचे आ जाएगा। फिर इसका जीरो और जीरो, दो जीरो मैंने ये नंबर को दे दिया तो यहाँ से डेसिमल गायब हो जाएगा, इधर बचेगा टू एंड टू। ठीक है, अब इसको कट करो, देखो कट करके आपको क्या आंसर आता है, थ्री हंड्रेड फोर्टीन वन ज़ार, थ्री हंड्रेड फोर्टीन टू ज़ार, सिक्स ट्वेंटी एट, जीरो ज़ार जीरो। ठीक है, ये आ जाएगा टू वन ज़ार, ये हो जाएगा टू टेन ज़ार, फिर ये हो जाएगा टू वन ज़ार और ये हो जाएगा टू फाइव ज़ार। फाइव इंटू थ्री आपको मिलेगा फिफ्टीन। तो एच का आंसर क्या आ गया, फिफ्टीन। यूनिट सबका सेंटीमीटर है तो एच भी सेंटीमीटर में आएगा। तो टेक्स्ट बुक में ये आंसर आ रहा है फिफ्टीन सेंटीमीटर, लेकिन उसके लिए रेडियस यहाँ पे ट्वेंटी होना चाहिए। ठीक है, तो ये फिफ्टीन आएगा। तो मैंने आपको दोनों मेथड बता दिया, क्वेश्चन रॉन्ग दिया था तो भी उसका आंसर क्या था वो बताया, और क्वेश्चन चेंज करके भी आंसर जो पीछे मैच होता है वो वाला आपको बताया। आया समझ में? एक बार इसका पूरा सोल्यूशन देख लो, वीडियो पॉज कर लो, देख लो एक बार कैसे आया है, कंफ्यूज मत होना। ये क्वेश्चन चेंज करना पड़ा क्योंकि टेक्स्ट बुक में आंसर ट्वेंटी के हिसाब से दिया है। आया समझ में? चलो नेक्स्ट करते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन दिया है, surface area of a cone is 188.4 square centimetre. जब वो बोलेंगे ना Surface Area of cone, ना कर्व्ड सरफेस लिखा है ना टोटल सरफेस लिखा है, सिर्फ Surface Area लिखा है, मतलब हम लोगों को उसको कर्व्ड सरफेस कंसिडर करना है। ठीक है, and its slant height is 10 centimetre. Slant height मतलब कौन सा वाला, एल।
Find its perpendicular height. Perpendicular height मतलब एच। एकदम सिंपल है। क्या प्लान बनाएंगे इसमें? Surface area of cone क्या होता है? Surface area of cone होता है पाई आर एल। इसका वैल्यू उसने दिया हुआ है 188.4, ठीक है, 188.4। इसमें से हम लोग को देखो क्या मिलेगा, Slant height 10 सेंटीमीटर दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, पाई हमको पता है तो आर हमको मिल जाएगा। तो ये इक्वेशन से हम लोग को आर मिल गया। अब मेरे पास आर है एंड एल है, आर एंड एल है और मुझे एच पता करना है, तो मैं कौन सा रिलेशन यूज करूंगा? L square equal to R square plus H square. इसमें मैं क्या करूंगा, एल और आर का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करूंगा तो मुझे एच का वैल्यू मिल जाएगा जो पूछा है यहाँ पे। समझ में आया स्ट्रैटेजी? फर्स्ट स्टेप हम लोग ये करेंगे, इससे मुझे आर मिलेगा, फिर सेकेंड स्टेप में ये यूज करके मैं एच निकाल लूंगा। ओके, चलो शुरू करते हैं। बच्चों ये प्लान जो मैं बता रहा हूँ ना वो आपको दिमाग में बनाना है। कोई भी डिफिकल्ट क्वेश्चन होगा, कोई भी टाइप का क्वेश्चन होगा, उससे पहले दिमाग में स्टेप वाइज देखना है कि इसको सॉल्व कैसे करना है। तो ये आपने फर्स्ट स्टेप ये किया तो आपको आर मिल गया, सेकंड स्टेप ये किया तो एच मिल गया। ये दिमाग में आप विजुअलाइज करेंगे ना तो आपको कोई भी क्वेश्चन ईजी लगेगा। ये आपको एग्जाम में ऐसे करके दिखाना नहीं है कि मैं ये स्टेप्स करने वाला हूँ, ठीक है। चलो सॉल्व करते हैं। तो पूरे क्वेश्चन में जो डेटा दिया था वो यहाँ पे लिख लिया। रेडियस हम लोग को पता नहीं है, Slant height एल देखो 10 सेंटीमीटर दिया हुआ है, perpendicular height हमें पता करना है, एंड curved surface area दिया है 188.4 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्या दिया हुआ है हमको? Curved surface area of cone जो है pi R L, value substitute करो। Curved surface area of cone क्या है? 188.4, तो यहाँ पे लिख लिया therefore 188.4 is equal to pi के जगह पे आ जाएगा 3.14, क्योंकि क्वेश्चन में दिया है। आर मुझे नहीं पता तो मैं आर को ऐसे ही लिख दूंगा। और एल क्या है? एल मुझे दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर, तो वो यहाँ पे लिख लिया। मुझे किसका वैल्यू फाइंड करना है? मुझे वैल्यू फाइंड करना है आर का। तो ये जो 3.14 एंड 10 है उसको उल्टी तरफ फेंक दो तो मुझे क्या मिलेगा? ये आ जाएगा 188.4 अपॉन 3.14 इंटू 10, ठीक है। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे? देखो ये 3.14 इंटू 10 करेंगे तो मुझे मिलेगा 31.4। तो क्या मिलेगा नेक्स्ट स्टेप में? मुझे मिलेगा 188.4 और नीचे क्या आ जाएगा 31.4। डेसिमल पॉइंट शिफ्ट हो जाएगा ना एक आगे, बिकॉज 10 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। This is equal to R. अब देखो ऊपर भी डेसिमल पॉइंट के बाद एक डिजिट, नीचे भी डेसिमल पॉइंट के बाद एक डिजिट, तो दोनों हम इग्नोर कर सकते हैं। तो मुझे क्या मिल जाएगा? मुझे मिलेगा 1884 अपॉन 314। दोनों जगह से डेसिमल हटा दिया। This is the value of R. अब इसको कट करो, देखो ये कट होता है 314 वन ज़ा और ये आ जाएगा सिक्स ज़ा। सिक्स अपॉन वन क्या होएगा? सिक्स अपॉन वन आ जाएगा 6। यूनिट्स क्या है? सेंटीमीटर, तो आर का वैल्यू आ गया 6 सेंटीमीटर्स।
जैसे ही आपको आर सिक्स मिल गया, आर एल और एच का रिश्ता यूज करके आप मिसिंग वैल्यू निकाल लेंगे। कैसे लिखेंगे, ऐसे आ जाएगा। हमें पता है कि L square equal to R square plus H square. L का वैल्यू है टेन, देखो क्वेश्चन में दिया हुआ है, एंड आर का वैल्यू सिक्स हमने अभी निकाला, एच हमको नहीं पता। इसको सॉल्व करो, टेन स्क्वायर हो जाएगा hundred equal to six square हो जाएगा thirty six plus H square, hundred. अब ये एच का वैल्यू चाहिए तो थर्टी सिक्स को उधर शिफ्ट करो, माइनस हो जाएगा वहां जाके, राइट। क्यों? बिकॉज देखो यहाँ पे प्लस साइन है, इक्वल टू क्रॉस करेगा तो माइनस हो जाएगा, equal to H square. Hundred minus thirty six हो जाएगा sixty four equal to H square. Sixty four मतलब क्या, एट स्क्वायर सिक्सटी फोर होता है ना, इक्वल टू एच स्क्वायर। देखो स्क्वायर के जगह पे स्क्वायर, एच के जगह पे एट, तो मैं क्या बोल सकता हूँ, therefore eight is equal to H. ठीक है, क्योंकि देखो एच की जगह पे एट है ना, और यूनिट क्या आएगा इसका भी, सेंटीमीटर। तो फाइनल आंसर मेरा क्या आ जाएगा, the perpendicular height of the cone is eight centimetres. आया समझ में? ये आ जाएगा पूरा सोल्यूशन। फाइनल आंसर लिख दिया हम लोग ने यहाँ पे। सिंपल क्वेश्चन था ना, मैंने आपको प्लान बताया था कैसे सॉल्व करना है, सेम प्लान हमने यहाँ पे एग्जीक्यूट किया। स्क्रीनशॉट ले लो या वीडियो पॉज करके देख लो। चलो नेक्स्ट करते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन दिया है, volume of a cone is one two one two centimetre cube and its height is twenty four centimetres. Height मतलब कुछ नहीं दिया, मतलब वो हमेशा perpendicular height होगी। Find the surface area of the cone. सिर्फ Surface Area मतलब मैंने आपको इसके प्रीवियस क्वेश्चन में बताया था, Surface Area मतलब curved Surface Area. बच्चों इसमें भी जो आंसर दिया है पीछे वो ये क्वेश्चन के साथ मैच नहीं होता है क्योंकि ये नंबर में गलती है। तो अगर हम लोग को वो आंसर लाना है जो पीछे दिया है तो ये वन टू वन टू नहीं, इसको लेना पड़ेगा वन टू थ्री टू। ठीक है, अगर वन टू थ्री टू लेंगे तो हमको आंसर आ जाएगा। तो पहले क्वेश्चन में क्या क्या डेटा दिया है वो हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं। क्या क्या दिया है देखो, तो यहाँ पे perpendicular height दिया है ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर्स, रेडियस आर हमें नहीं पता है, Slant height हमें नहीं पता है, एंड Volume of cone दिया है वन टू थ्री टू। ये मैंने चेंज किया because one two one two लेंगे तो पीछे जो आंसर दिया है वो नहीं आता है। ठीक है, तो क्वेश्चन में यहाँ पे एक मिस्टेक है, नहीं तो वन टू वन टू लेंगे ना तो कैलकुलेशंस बहुत डिफिकल्ट हो जाते हैं। ओके, तो ये हमारा क्वेश्चन है। अब उसने पूछा है find the surface area of the cone. तो इसका प्लान पहले बनाते हैं। प्लान क्या है कि हम लोग इसको कैसे सॉल्व करेंगे। Volume of cone दिया हुआ है ना, तो हम लोग उसका फॉर्मूला लगाते हैं। क्या है देखो, Volume of cone दिया हुआ है वन टू थ्री टू, तो इसको लिख देंगे वन टू थ्री टू। अब इसमें देखो मेरे पास क्या क्या है, मेरे पास एच है और मेरे पास पाई है, आर स्क्वायर नहीं है ना, तो ये इसको सॉल्व करूंगा तो मुझे आर मिल जाएगा। तो वो आर मिल गया मुझे। मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है surface area of the cone, मतलब curved surface area of the cone. उसका फॉर्मूला क्या है, पाई आर एल। मुझे आर मिल गया, अब मुझे एल चाहिए। मेरे पास आर है और एच है, एल कैसे निकालूंगा, L square equal to R square plus H square, है ना। देखो इसमें मेरे पास आर है यहाँ पे निकाला हुआ और एच क्वेश्चन में दिया हुआ है। देखो यहाँ पे एच ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, सब्स्टिट्यूट करके मुझे एल मिल जाएगा। जो एल मिला वो मैं पाई आर एल फॉर्मूले में सब्स्टिट्यूट करके surface area of the cone निकाल लूंगा। आया समझ में स्ट्रैटेजी? चलो सॉल्व करते हैं।
ऐसे आ जाएगा। We know that volume of cone is one upon three into pi r square h. Pi की जगह पे twenty two upon seven, h के जगह पे ट्वेंटी फोर, आर स्क्वायर मुझे नहीं पता। Volume of cone क्या है? Volume of cone है वन टू थ्री टू, ठीक है। अब मुझे इसमें आर स्क्वायर का वैल्यू चाहिए, तो मैं आर स्क्वायर को यहाँ पे अकेला छोड़ देता हूँ। ऊपर का जो ट्वेंटी टू और ट्वेंटी फोर है वो नीचे आ जाएगा और नीचे का जो थ्री इंटू सेवन है वो ऊपर आ जाएगा ना, इस तरफ फेंकेंगे तो। तो सिर्फ आर स्क्वायर बच गया यहाँ पे। अब इसको सॉल्व करो, देखो कट होता है क्या किसी में। तो ट्वेंटी फोर को फोर में कट करेंगे तो आएगा फोर सिक्स आर ट्वेंटी फोर और यहाँ पे आएगा फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, फोर जीरो ज़ार जीरो, फोर एट ज़ार थर्टी टू। अब इसको देखो टू में कट कर सकते हो और आप लोग, या फिर ट्वेंटी टू में कट कर दो, ट्वेंटी टू वन ज़ार और ये आ जाएगा ट्वेंटी टू वन ज़ार ट्वेंटी टू, एट बचा eighty eight, twenty four four ज़ार एटी एट। अब ये सिक्स है नीचे तो ये थ्री वन ज़ार और ये हो जाएगा थ्री टू ज़ार। फिर ये टू और फोर्टीन को कट कर दो, टू वन ज़ार टू सेवन ज़ार, क्या बचा ऊपर seven into seven. Seven into seven को मैं क्या लिख सकता हूँ, सेवन इंटू सेवन को लिख सकता हूँ seven square equal to r square. क्यों? Because seven into seven मतलब दो बार सेवन स्क्वायर, राइट। अब देखो स्क्वायर के जगह पे स्क्वायर, आर के जगह पे सेवन, मतलब आर इक्वल टू सेवन, तो मुझे मिल गया r equal to seven, unit आएगा सेंटीमीटर्स। तो r equal to seven centimetres लिख दिया। अब मुझे आर मिल गया और मेरे पास एच ऑलरेडी है। आर और एच यूज करके मैं क्या निकाल सकता हूँ, एल। फिर surface area of the cone का फॉर्मूला था पाई आर एल, उसमें आर और एल का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके Surface Area निकाल लेंगे। चलो निकालो रिलेशन क्या आएगा, ऐसे आ जाएगा। We know that L square equal to r square plus h square. R का वैल्यू मैंने सेवन अभी निकाला और एच का वैल्यू ट्वेंटी फोर क्वेश्चन में दिया हुआ है। क्या मिल जाएगा यहाँ पे, सेवन स्क्वायर आ जाएगा फोर्टी नाइन और ट्वेंटी फोर स्क्वायर आ जाएगा फाइव हंड्रेड एंड सेवेंटी सिक्स। ये वैल्यू है एल स्क्वायर का। इन दोनों को ऐड करो, forty nine plus five seventy six आएगा six hundred and twenty five. Six hundred and twenty five किसका स्क्वायर है, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर है। अब देखो स्क्वायर के जगह पे स्क्वायर एंड एल के जगह पे ट्वेंटी फाइव, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, therefore L is equal to twenty five. Unit क्या आएगा, सेंटीमीटर, सबका सेंटीमीटर है ना। तो अब मेरे पास एल भी आ गया और आर भी आ गया। Surface area of the cone तो सीधा फॉर्मूला है पाई आर एल, निकालो जल्दी से, ऐसे आ जाएगा। Surface area of cone is pi r l, बताया था ना मैंने, Surface Area मतलब curved Surface Area. तो पाई के जगह पे twenty two upon seven, r हमने सेवन निकाला और एल हमने अभी ट्वेंटी फाइव निकाला। कट करो इसको, देखो ये सेवन के साथ सेवन कट, क्या मिला twenty two into twenty five. Multiply करो इसको, ये मल्टीप्लाई करके आया फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टी। यूनिट क्या आएगा, Surface Area है, एरिया मतलब स्क्वायर तो आएगा ही और बाकी सब सेंटीमीटर में, तो ये भी सेंटीमीटर में। तो मुझे फाइनल आंसर क्या मिला, surface area of cone is five hundred and fifty square centimetre. ये आ गया इसका पूरा सोल्यूशन। पहले हम लोगों ने Volume of Cone का फॉर्मूला यूज करके आर कैलकुलेट किया, फिर L square equal to r square plus h square में सब्स्टिट्यूट करके एल निकाला, फिर Surface Area of cone का formula pi r l use करके Surface Area of cone निकाल लिया। वीडियो पॉज करके देख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो इसका।
चलो नेक्स्ट करते हैं। एट्थ क्वेश्चन में दिया है the curved surface area of cone is 2200 square centimetres and its slant height is 50 centimetre. Slant height मतलब एल, एल का वैल्यू 50 सेंटीमीटर दिया है। Find the total surface area of cone. Total surface area of cone का फॉर्मूला है pi R into L plus R. L आपको दिया है, ठीक है, तो एल मिल गया, पाई आपको पता है, लेकिन आर आपको नहीं पता, तो आपको पहले आर निकालना है। आर ये वाले फॉर्मूले से निकालेंगे curved surface area में, ठीक है। चलो सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन में ये सब दिया था, रेडियस आर हमें नहीं पता, Slant height एल 50 सेंटीमीटर दिया हुआ है and curved surface area of cone दिया है 2200 स्क्वायर सेंटीमीटर, ठीक है। इसको सॉल्व करना बहुत ही ईजी है, वीडियो पॉज करो, खुद से सॉल्व करो। Curved Surface Area का फॉर्मूला लगाओ, एल दिया हुआ है तो आपको आर का वैल्यू मिलेगा, आर और एल का वैल्यू यूज करके आप total surface area of cone निकाल सकते हो। तो मैंने curved surface area of cone का फॉर्मूला लगाया pi R L, but curved surface area का वैल्यू दिया है 2200। पाई के जगह पे 22/7, आर के जगह पे आर बिकॉज आर हमको नहीं पता, एल के जगह पे 50 बिकॉज एल का वैल्यू क्वेश्चन में देखो 50 दिया हुआ है। अब मुझे आर चाहिए तो आर को यहाँ पे अकेला रख दिया, ये 7 को यहाँ पे ऊपर भेजेंगे बिकॉज नीचे है, ये 50 एंड 22 यहाँ पे ऊपर था तो इक्वल टू को क्रॉस करेंगे तो नीचे आ जाएंगे। अब इसको कट करो, कट करके क्या आएगा देखो 22 वन ज़ार और ये हो जाएगा 22 वन ज़ार जीरो ज़ार जीरो ज़ार, ठीक है। फिर 50 वन ज़ार 52 ज़ार, क्या बचा यहाँ पे 2 इंटू सेवन, तो आर का वैल्यू क्या आ गया 14। तो आर का वैल्यू हम लोगों ने 14 निकाल लिया और क्वेश्चन में हमको एल ऑलरेडी दिया था। उसने क्या पूछा है, total surface area of cone. Formula क्या है total surface area of cone का, pi R into L plus R. R आपके पास है, एल आपके पास है, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, total surface area of cone निकालो, ऐसे आ जाएगा। Total surface area of cone is pi R into L plus R. Pi के जगह पे 22/7, आर के जगह पे अब भी हमने 14 निकाला, एल क्वेश्चन में दिया था 50, आर अभी हमने निकाला 14। इसको सॉल्व करो, क्या आएगा सॉल्व करके कट करते हैं पहले तो सेवन वन ज़ार सेवन टू ज़ार, फिर ये 22 इंटू टू हो जाएगा 44, तो मुझे मिलेगा 44 मल्टीप्लाइड बाय ये वाला मल्टीप्लाई है, ये 50 प्लस 14 क्या आता है 64, तो 44 इंटू 64 करो, सॉल्व करके आता है 2816। क्या है ये, ये है एरिया, तो आएगा स्क्वायर और बाकी सब यूनिट है सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर। तो मुझे फाइनल आंसर आया total surface area of cone is 2816 square centimetre. तो ये आ जाएगा पूरा सोल्यूशन। एक बार अच्छे से देख लो, वीडियो पॉज कर लो या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लो। आई होप आपने खुद से किया हो तो आपको आया हो। देखो कहीं पे कैलकुलेशन मिस्टेक है क्या। चलो नेक्स्ट करते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन में दिया हुआ है there are 25 persons in a tent which is conical in shape. मतलब टेंट का शेप ऐसा कोनिकल है, ये आप देख के ऐसा लगेगा कि ये परफेक्ट कोन नहीं है, थोड़ा यहाँ से टेढ़ा है, ठीक है, लेकिन आपको अज्यूम करना है कि यहाँ पे ये परफेक्ट कोन है, नहीं तो आप सम सॉल्व नहीं कर पाएंगे। Every person needs an area of 4 square metre of the ground inside the tent. अब ये टेंट काफी छोटा दिख रहा है, इसमें 25 लोग तो नहीं आ सकते, लेकिन अज्यूम करो ये बहुत बड़ा है, उसमें 25 लोग हैं और हर एक आदमी जो अंदर है उसको 4 square metre of area ground का लगेगा। मतलब ग्राउंड पे इतनी जगह है कि 25 लोग खड़े हैं, बाकी ग्राउंड पे कोई जगह ही नहीं है। और हर एक आदमी को कितना एरिया लग रहा है? 4 स्क्वायर मीटर। ग्राउंड पे याद रखो, ग्राउंड मतलब नीचे इसमें जमीन होगी ना, उस पे 4 स्क्वायर मीटर हर एक आदमी को लग रहा है, एवरी पर्सन। टोटल कितने पर्सन है? 25। तो ये 25 पर्सन मिलके टोटल जो इसका बेस का एरिया है वो ऑक्यूपाई कर लेंगे। और बेस का एरिया तो हमको पता होता है ना कौन का क्या है बेस का एरिया। बेस तो सर्कल होता है, उसका एरिया आएगा पाई आर स्क्वायर. मतलब ये 25 लोग जिसमें हर एक आदमी ने 4 स्क्वायर मीटर यूज किया है, तो हमको टोटल एरिया कितना है पता चलेगा। 4 स्क्वायर मीटर एक आदमी का, तो 25 का हो जाएगा 4 इंटू ट्वेंटी फाइव, मतलब 100 स्क्वायर मीटर। तो ये जो बेस है इसका एरिया क्या होना चाहिए? 100 स्क्वायर मीटर, तो ही इसमें 25 लोग फिट होंगे। If height of the tent is 18 metres, मतलब ये जो यहां से यहां तक है ना हाइट, ये 18 मीटर्स है। Find the volume of the tent. Tent का volume 1/3 pi R square से फाइंड करेंगे, ठीक है। आर हमको नहीं पता है, लेकिन ये बेस का एरिया हमको पता है ना, 100 आर है, उससे हम लोग आर फाइंड आउट कर लेंगे। फिर वो आर हम लोग वॉल्यूम के फॉर्मूले में यूज करके इसका आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। चलो सॉल्व करते हैं। तो मैंने आपको अभी बताया कि यहाँ पे देखो हाइट 18 मीटर्स दिया है, number of people in tent 25 दिया हुआ है, और हर एक आदमी को कितना एरिया लगेगा नीचे ग्राउंड पे? 4 स्क्वायर मीटर। हमें वॉल्यूम ऑफ टेंट फाइंड करना है। वॉल्यूम ऑफ टेंट के लिए हमको रेडियस चाहिए, रेडियस नहीं दिया है, तो ये जो एरिया दिया हुआ है ना उसके थ्रू हम लोग रेडियस निकालेंगे। अब मुझे बताओ, हर एक आदमी ग्राउंड पे खड़ा रहेगा और 25 लोग टोटल खड़े रहेंगे, तो 25 लोग मिलके वो पूरा बेस का एरिया कवर कर लेंगे, ठीक है। तो जो Surface Area ऑफ बेस होगा वो क्या होगा? टोटल 25 लोग और हर एक आदमी को कितना एरिया लग रहा है वो उसका मल्टीप्लीकेशन। तो number of people in the tent into area required by each person. Number of people in the tent कितना है? It is 25 into area required by each person is 4। देखो यहाँ पे number of people 25, area required by each person 4। इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आपको क्या आ जाएगा? 100। यूनिट्स क्या आएंगे? स्क्वायर मीटर, बिकॉज ये एरिया का जो यूनिट्स है वो स्क्वायर मीटर है। तो surface area of base of the tent आपको आ गया 100 स्क्वायर मीटर। लेकिन surface area of the base of the tent क्या होता है? It is nothing but pi R square. तो मैं क्या लिख सकता हूं? मैं लिख सकता हूं therefore pi R square is equal to this. ये इसका ही फॉर्मूला है ना, surface area of the base of the tent का, ये हमने ऑलरेडी यूज किया हुआ है, ठीक है। याद है आपको? एक बार देखना तो फिर से देख लेते हैं। वो हमने यहाँ पे पढ़ा था, देखो area of base is pi R square. Base मतलब ये वाला एरिया, इसी पे सब लोग आदमी लोग होंगे ना। यहाँ पे 25 लोग खड़े हैं और ये पूरा एरिया ऑक्यूपाई कर रहे हैं 25 लोग मिलके। हर एक आदमी को 4 स्क्वायर मीटर लग रहा है, तो टोटल 25 लोगों को कितना लगेगा? 25 इंटू चार, पच्चीस इंटू चार मिलके पूरा एरिया ऑक्यूपाई कर रहे हैं। तो area of base pi R square will be equal to 25 into चार। ओके, अब ये पाई आर स्क्वायर को ऐसे ही रहने देते हैं क्योंकि पाई आर स्क्वायर को सॉल्व करने में थोड़ी डिफिकल्टी होगी। उसने हमको रेडियस पूछा है क्या क्वेश्चन में? कहीं पे भी क्वेश्चन में रेडियस नहीं पूछा, उसने पूछा है find the volume of the tent. ठीक है, what is the volume of the tent? Can I say now volume of the tent is equal to one upon three into pi r square h. यही है वॉल्यूम का फॉर्मूला। तो ये वन अपॉन थ्री ऐसे ही आ गया। अब मुझे बताओ ये जो पाई आर स्क्वायर है इसका वैल्यू क्या है? पाई आर स्क्वायर का वैल्यू हंड्रेड है ना, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है ना, चाहिए तो इसको बॉक्स कर दो। पाई आर स्क्वायर का वैल्यू हंड्रेड है तो मैं डायरेक्टली यूज कर सकता हूँ, मुझे आर अलग से निकालने की जरूरत है ही नहीं। तो मैंने यहाँ पे इसके जगह पे लिख दिया हंड्रेड। अब ये एच का वैल्यू क्या है? एच का वैल्यू है एटीन मीटर्स, सब्सटीट्यूट करो तो एच के जगह पे मैं सब्सटीट्यूट करूंगा एटीन। ठीक है, मल्टीप्लाई होता है ना सब कुछ, पाई आर स्क्वायर एच मतलब pi r square into h, इसलिए हंड्रेड इंटू एटीन। अब इसको सॉल्व करो, कट करके क्या आएगा, three one jar three six jar, six into hundred मिल जाएगा आपको सिक्स हंड्रेड। सबका यूनिट क्या है, मीटर्स है ना। देखो ये वॉल्यूम है तो हम लोगों को पता है कि क्यूबिक आएगा और सबका यूनिट मीटर है, इसलिए ये क्यूबिक मीटर्स आ जाएगा। तो यही तो क्वेश्चन था, वॉल्यूम ऑफ द टेंट पूछा था। तो फाइनल आंसर क्या लिख देंगे, volume of the tent is six hundred cubic metres. एक बार पूरा सोल्यूशन अच्छे से देख लो। पहले ये पार्ट इंपॉर्टेंट था, ये मैंने आपको डायग्राम में एक्सप्लेन किया कैसे आया। बाद में ये वाला पार्ट हमने पहली बार यूज किया कि पाई आर स्क्वायर का वैल्यू ऐसे ही रहने दिया क्योंकि हमको पता है कैलकुलेशन में भी पाई आर स्क्वायर ही यूज होने वाला है। अलग से पाई अलग से आर स्क्वायर निकालोगे तो भी आंसर यही आएगा। ठीक है, फिर वॉल्यूम ऑफ द टेंट में one third pi r square h formula लगा के इसको सॉल्व कर लिया। आया समझ में? एक बार वीडियो पॉज करके देख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो इसका। नेक्स्ट करते हैं टेंथ क्वेश्चन। देख के बहुत ही बड़ा क्वेश्चन लग रहा है लेकिन बहुत ज्यादा सिंपल है। थोड़े स्टेप्स हैं क्योंकि ज्यादा डेटा दिया हुआ है और जो पूछा है वो डायरेक्टली नहीं दिया, तो देख के डरना नहीं है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। In a field dry fodder for the cattle is heaped in a conical shape. आप कहीं पे भी ट्रैवल कर रहे होंगे तो आपने रोड साइड पे फील्ड्स में देखा होगा कि ऐसे शेप में फॉडर जो घास है उसको काट के लगाया जाता है। The height of the cone is 2.1 metres, मतलब ये जो हाइट है यहाँ से लेके यहाँ तक ये दिया हुआ है 2.1 मीटर्स, मतलब ये क्या है अपना, ये है स्मॉल एच जो हम लोग यूज करते हैं ना कोन में। And diameter of the base is 7.2 metre. अच्छे से देखो उसने डायमीटर दिया है ये पूरा यहाँ से यहाँ तक। कोई भी फॉर्मूले में हमने डायमीटर यूज किया क्या कोन में? नहीं, हमने हमेशा रेडियस यूज किया। तो डायमीटर से रेडियस निकालेंगे तो diameter of the base is 7.2 metre से हम लोग रेडियस कैलकुलेट करेंगे। ये आर नहीं है, रेडियस क्या आ जाएगा, जो भी डायमीटर है उसको 2 से डिवाइड करेंगे तो हमको रेडियस मिल जाएगा।
Find the volume of the fodder. Volume of the fodder का फॉर्मूला क्या है? कोन शेप है ना, कोन का वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है one third pi r square h. तो एच भी दिया हुआ है, आर हम लोग यहाँ से निकाल लेंगे, पाई का वैल्यू दिया हुआ है, सीधा वॉल्यूम ऑफ फॉडर मिल जाएगा। If it is to be covered by polythene, ये पॉलीथीन का स्पेलिंग गलत है, by polythene in rainy season, मतलब वो ब्लू कलर का प्लास्टिक का शीट होता है ना, उससे इसको कवर करना है पूरे को। Then how much minimum polythene sheet is needed. अब इसको कवर करेंगे जब, तो नीचे वाला पार्ट जो है जमीन पे जहां पे घास टच कर रहा है वहां पे प्लास्टिक लगेगा क्या? नहीं लगेगा ना, प्लास्टिक सिर्फ ये जो, ये जो कर्व शेप है इस पे लगेगा। तो ये जो कर्व शेप है इसको क्या बोलते हैं कोन में? इसको बोलते हैं curved surface area. तो जो भी इसका curved surface area है उतना मिनिमम पॉलीथीन शीट तो लगेगा ही ना। तो ये जो पूछा है वो है nothing but curved surface area. हो गया हमारा काम, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले ये डायमीटर में से रेडियस निकालेंगे। तो यहाँ पे क्वेश्चन में हाइट दिया था 2.1 मीटर्स, डायमीटर ऑफ बेस दिया था 7.2 मीटर्स, डायमीटर दिया हमको रेडियस चाहिए, तो रेडियस क्या आएगा, जो भी डायमीटर है डिवाइड बाय 2, तो 7.2 मीटर्स डिवाइड बाय 2 सॉल्व करके आएगा 3.6 मीटर्स, ठीक है। उसने फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है volume of the fodder, straight question है। वॉल्यूम ऑफ द फॉडर क्या होता है, one third pi r square h. क्यों? बिकॉज ये फॉडर कौन से शेप में है, कोन शेप में है ना, देखो उसने क्वेश्चन में दिया हुआ है कोनिकल शेप, तो हम लोग कोन के फॉर्मूले यूज कर सकते हैं। अब इसमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो वन थर्ड, तो यहाँ पे पाई के जगह पे क्या लिखेंगे twenty two upon seven, because उसने क्वेश्चन में वैल्यू दिया है पाई का twenty two upon seven. Next हम लोग डालेंगे radius, radius r square, r हमने देखो यहाँ पे कैलकुलेट किया है 3.6, तो उसको लिखेंगे आर स्क्वायर को लिख देंगे 3.6 मल्टीप्लाइड बाय 3.6, 3.6 स्क्वायर मतलब वही होता है ना, 3.6 इंटू 3.6। और एच क्या है, एच यहाँ पे दिया हुआ है 2.1 मीटर्स, तो वो आ गया 2.1 मीटर्स। अब इसको सॉल्व करना है, कैसे करेंगे सॉल्व, ये वाला फिगर मैं हटा दूं, जरूरत है क्या फिगर का, चलो रहने देते हैं अभी, इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे ये 7 और 21 एक टेबल में जाता है, पर ये 2.1 है, तो कट करते वक्त ध्यान रखना, सेवन वन ज़ार सेवन जीरो पॉइंट थ्री ज़ार, टू पॉइंट वन है ना, और ये 3 और 3.6 भी कट कर सकते हैं, थ्री वन ज़ार थ्री वन पॉइंट टू ज़ार, ठीक है। अभी आपको मल्टीप्लाई करना है twenty two into one point two into three point six into point three. जल्दी से इसको मल्टीप्लाई करके आंसर दो। आंसर आ रहा है 28.51। ये क्या है, वॉल्यूम, तो वॉल्यूम का यूनिट क्या होगा, क्यूबिक, बाकी सबका यूनिट क्या था, मीटर्स, ठीक है, तो इसका भी आएगा क्यूबिक मीटर्स। ओके, तो वॉल्यूम ऑफ वाटर हमने निकाल लिया, एक क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया।
नेक्स्ट पूछा है if it is to be covered by polythene in rainy season then how much minimum polythene sheet is required. ये पूरे को प्लास्टिक से कवर किया है, ये पूरा एरिया कौन सा है? नीचे प्लास्टिक नहीं लगेगा, मैंने बताया ना आपको, नीचे तो जमीन है। तो ये जो कर्व्ड वाला एरिया है इसको बोलते हैं curved surface area. तो हम लोगों को इस कोन का curved surface area निकालना है। Curved surface area का फॉर्मूला क्या है, याद है आपको? Curved surface area का फॉर्मूला है पाई आर एल। एल है क्या हमारे पास? हमारे पास एच है, हमारे पास आर है, एल नहीं है। तो एल कैसे निकालेंगे? L square equal to R square plus H square से। तो एल निकालने के लिए मैंने ये फॉर्मूला लिख दिया है यहाँ पे। ये रिश्ता तो हमको पता है, हमने बहुत सारे क्वेश्चंस में यूज किया। आर का वैल्यू है 3.6, एच का वैल्यू है 2.1। इसको स्क्वायर करो, 3.6 का स्क्वायर देखो मैंने यहाँ पे निकाला है 12.96। 2.1 के स्क्वायर के लिए 21 का स्क्वायर पता होना चाहिए। 21 का स्क्वायर होता है 441। अभी इसमें जब स्क्वायर करूंगा 2.1 को तो डेसिमल पॉइंट के बाद दो डिजिट्स आएंगे, ठीक है, because 2.1 into 2.1। अब इसको ऐड कर दो, ऐड करके क्या मिलेगा? ऐड करके मिलेगा 17.37। ये क्या है? ये है एल स्क्वायर। अगर मुझे एल का वैल्यू निकालना है तो क्या करने का, दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लो तो क्या मिलेगा, देयरफॉर एल, एल स्क्वायर का स्क्वायर रूट लूंगा तो एल मिल जाएगा, इस तरफ आ जाएगा 17.37 का स्क्वायर रूट। रीजन लिख लो, taking square root on both sides. तो मुझे एल मिल गया रूट ऑफ 17.37, वो यहाँ पे देखो क्वेश्चन में दिया हुआ है, रूट ऑफ 17.37 इज 4.17। तो इसका यूज करके यहाँ पे लिखो therefore L is equal to 4.17। Unit क्या आएगा, मीटर, बिकॉज सबका मीटर्स में दिया है। ये वाला पार्ट मैं इरेज कर रहा हूँ बिकॉज ये हमको यहाँ पे रफ वर्क में दिखाना है, आप पीछे अपने नोटबुक में दिखा लेना। अब मुझे एल मिल गया, ठीक है, तो मुझे क्या निकालना था, मुझे निकालना था कि ये पूरे एरिया को कवर करने के लिए कितना प्लास्टिक लगेगा, which was nothing but curved surface area. Curved surface area का फॉर्मूला था पाई आर एल। यूज करो फॉर्मूला और एरिया निकालो जल्दी से। तो area of polythene sheet needed to cover the heap of fodder आ जाएगा curved surface area of the conical fodder heap. मैंने बताया ना क्यों curved surface area, and curved surface area का फॉर्मूला है पाई आर एल। पाई के जगह पे 22.7, रेडियस हमको पता है 3.6 है और एल हमने अभी ही 4.7 कैलकुलेट किया। इन सबको मल्टीप्लाई करके और 7 से डिवाइड करके आपको आंसर मिलेगा 47.18। बिकॉज ये एरिया है इसका यूनिट स्क्वायर आएगा और ये सबका यूनिट देखो मीटर है तो स्क्वायर मीटर आ जाएगा। तो हम लोगों को दो क्वेश्चन पूछा था, एक एरिया ऑफ पॉलीथीन कितना लगेगा उसका भी आंसर हमने निकाल लिया, और दूसरा पूछा था वॉल्यूम ऑफ फॉडर कितना है, वो भी आंसर हमने निकाल लिया। तो फाइनल आंसर लिखेंगे तो ये आ जाएगा फाइनल आंसर। तो volume of fodder is 28.51 cubic metres and 47.18 ये जो अभी निकाला, square metres of minimum polythene will be required to cover it. Minimum polythene क्यों? बिकॉज इससे ज्यादा बड़ा प्लास्टिक का शीट होगा वो भी उसको कवर तो कर लेगा ना, लेकिन इतना तो मिनिमम चाहिए। अगर इससे कम होगा तो थोड़ा पार्ट खुला रह जाएगा, लेकिन अगर इससे ज्यादा है, सपोज 50 स्क्वायर मीटर्स है तो ज्यादा चलेगा। जैसे आप लोग छतरी यूज करते हो, एकदम छोटा छतरी होगा तो आप उसमें भीग जाओगे, लेकिन अगर एकदम बड़ा अम्ब्रेला है, आफ्टर अ पॉइंट बहुत ज्यादा बड़ा अम्ब्रेला लिया तो भी ऐसा चांस है कि आप नहीं भीगेंगे, लेकिन मिनिमम एक अम्ब्रेला साइज चाहिए ताकि आप लोग ना भीगे। वैसे इसमें मिनिमम प्लास्टिक शीट आपको इतना लगेगा तो फॉडर नहीं भीगेगा। इससे बड़ा होगा तो चलेगा, लेकिन इससे कम होगा तो नहीं चलेगा। क्वेश्चन में भी ये दिया हुआ था मिनिमम, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ना, how much minimum polythene sheet is needed. एक बार पूरा सोल्यूशन अच्छे से देख लो। आपको पहले क्वेश्चन पढ़ के काफी डिफिकल्ट लग रहा होगा, लेकिन ये है बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। ओके, आया समझ में? स्क्रीनशॉट ले लो। तो बच्चों आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। इसमें हमने क्वेश्चन नंबर 5, 6, 7, 8, 9 और 10 सॉल्व किया। इसके आगे के वीडियोस में मैंने Practice Set 9.2 के पहले 4 क्वेश्चन सॉल्व किए थे। वो वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और यहाँ पे ऊपर भी सजेशंस में आपको दिख जाएगा। आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं ताकि आपका पूरा Practice Set 9.2 खत्म हो जाए। 9.1 का भी लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है, वो भी देख के आप Practice Set 9.1 खत्म कर सकते हैं। ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा स्कोरिंग है एंड इसी चैप्टर के कॉन्सेप्ट्स आप आगे जाके 10th स्टैंडर्ड में भी यूज़ करेंगे, और अगर आपने ये चैप्टर अभी अच्छे से समझ लिया तो आगे आपको ये बहुत ज़्यादा सिंपल लगेगा। ओके, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी Surface Area and Volume अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशंस आते रहें और आप कोई भी इंपॉर्टेंट लेक्चर्स मिस ना करें। कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.